हेलो दोस्तों, कैसे हम मैं आज आपके लिए नई वीडियो लाया हूँ। ये है एम आई का वाई वन, ठीक है। इसका हमें जो है फोल्डर चेंज करना है, जो कि कस्टमर ने हमें ऐसे दिया। तो सबसे पहले हम दोस्तों बैटरी का निकाल लेते हैं, क्योंकि बैटरी के नीचे ही जो है स्क्रीन का पत्ता लगा रहता है, है ना। तो इसलिए हमें बैटरी निकाल लेना है, ठीक। बैटरी निकालने के बाद हम इसको क्या कर लेते हैं, ये रहा हमारे पास फोल्डर, है ना, जो कि हमको इसमें लगाना है दोस्तों। तो ये नया फोल्डर है दोस्तों, हम इसके ऊपर की पानी निकाल लेते हैं, है ना। ये फोल्डर है जो कि हमको इसमें लगाना है दोस्तों, है ना। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्या करते हैं, इसको पेस्टिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने ये पेस्टिंग कर लिया है दोस्तों, है ना। अब हम इसमें जो है फोल्डर लगा लेते हैं, जो कि एम आई का वाई वन है। तो दोस्तों ये रहा फोल्डर, है ना। हमने पेस्टिंग तो दोस्तों कर ही लिया है, ठीक। अब हम इसको जो है लगा लेते हैं। एक साइड इसमें क्या रहता है, नीचे टच का पत्ता और एलसीडी का पत्ता जो है दोनों की अलग-अलग रहते हैं, है ना। तो इसमें क्या कहते हैं, पहले तो हम बैटरी निकाल लेते हैं, हमने लगा दी थी वापस, है ना। बैटरी निकाल लेते हैं क्योंकि पत्ता इसी के नीचे लगेगा, ये जो डिस्प्ले का पत्ता है ना, और टच का पत्ता भी मैं आपको बता देता हूँ, जो कि नीचे साइड ही लगेगा। ये अपना इस साइड तो ये डिस्प्ले का और ये टच का पत्ते के लिए अलग होल दे के रखा है, तो ये दोनों आजू बाजू में ही लगेंगे, है ना। इसका ज़्यादा ध्यान देना और इसको रख लेना प्रॉपर तरीके से फ्रेम के पूरे ऊपर, है ना। तो इसको ध्यान रखें, प्रेस नहीं करना, पहले पत्तों को थोड़ा हल्का हल्का सा नीचे खींच ले, उसके बाद प्रेस करोगे, ऐसे में क्या डैमेज हो सकता है जो है नीचे की स्क्रीन, है ना। ये देख लीजिए, ये पत्ता, ये रहा डिस्प्ले, ये रहा अपना टच का पत्ता, जो कि इसमें एक नया फोल्डर है, तो इसलिए इसमें चिपकाने के लिए दे के रखा है। तो इसमें ये आप ये इसको निकाल लें सील, और सील को निकालने के बाद इसका कनेक्टर लगा लें, ठीक है। लगाने के बाद दोस्तों हम बैटरी लगा लेते हैं, फिर बैटरी लगा लेते हैं हम इसको, है ना। इसका बैटरी का कनेक्टर लगा लेते हैं दोस्तों। और हम इसको क्या करते हैं, एक बार चालू करके जो कि देख लेते हैं, है ना। तो बैटरी का कनेक्टर लगा लिया। अब हम साइड से एक बार चालू करके देख लेते हैं, है ना। तो हमारा जो है किस प्रकार से प्रॉपर लगा है या नहीं, चल रहा है, वर्क कर रहा है या नहीं, ठीक। थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो एक काम करते हैं दोस्तों, इसका जो बैक पैनल है, है ना, वो हम उठा लेते हैं। ये हमने बैक पैनल साइड में रख दिया था, है ना, सेफ्टी के साथ, ताकि कुछ पार्ट्स वगैरह इधर उधर ना हो। तो ये नीचे का जो बोर्ड रहता है टच के ऊपर का, ये जैक, इसको हम क्या करते हैं लगा लेते हैं, है ना। लगाने के बाद दोस्तों हम क्या कहते हैं इसको लगा लिए दोस्तों। हम फ़िलहाल में ये ढक्कन ऐसे ही लगा देते हैं क्योंकि हमें जो है हमको टेप चिपकाना पड़ेगा, है ना, मतलब थोड़ा इसको सूखने के लिए रखना पड़ेगा, है ना, इसलिए हम ये स्क्रू वगैरह दोस्तों हम बाद में लगाएंगे, है ना। तो ये प्रॉपर तरीके से लगा नहीं है, ये थोड़ा खसक गया था नीचे, है ना, इसलिए हम वापस इसको जो है इसको सही साथ सेट करके, है ना, हम ढक्कन को वापस लगा लेते हैं, है ना। तो बैक पैनल भी कहते हैं, है ना। इसमें क्या स्क्रू रह गए थे इस वजह से ये उठने लगा था, है ना, इसलिए हमने दोबारा निकाल के इसको ये देख लिए, ये हम फिट कर लेते हैं, है ना। फ़िलहाल में टेम्परेली में हम फिट कर लेते हैं, उसके बाद तो दोस्तों ये जो है चिपक जाएगा, तो फिर हम इसको दोबारा निकाल के इसको जो है हम इसको लगा देंगे, है ना। तो हम खुद देख लो हमने ये चालू कर लिया है, है ना। तो ये अभी पैटर्न लॉक तो अभी मतलब ज़्यादा बार कर दिए थे इसलिए ऐसा बता रहा, तो हम ये चेक कर लेते हैं। देख लीजिए सारे नंबर काम कर रहे हैं, है ना। थोड़ा वेट कर लेंगे, ये देखिए ब्राइटनेस कम ज़्यादा भी हो रही है दोस्तों, है ना। उसके बाद हम थोड़ा वेट कर लेंगे, उसके बाद हम लॉक भी आपको खोल के बताएंगे, है ना। तो थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो अब हम इसका पैटर्न लॉक खोल लेते हैं, जो कि इसका पैटर्न लॉक जी है, ये खुल गया पैटर्न लॉक। अब देख लीजिए हम इसमें ये देख लीजिए सारे नंबर डायल कर लेते हैं, है ना, बैक कर लेते हैं, ये ड्रॉ कर लेते हैं, है ना, सारी चीज़ें इसमें जो है चेक कर लेता हूँ फटाफट से, जो कि मेन मेन रहती, ये देख लिए। और जो कि ये ये एम आई वाई वन है, जो कि मैं आपको बता देता हूँ, ये देख लीजिए। तो M I Redmi Y1 sorry, है ना। तो दोस्तों ये हो गया कंप्लीट, ठीक।